स्टेप फादर और स्टेप डॉटर में अफेर हो जाता है और उन्हें डिसाइड क्या मदर को अपने रास्ति से बाहर निकाल देंगे अब बहुत सारे ट्विस्ट एंड टंस के साथ आज के हमारी मुवी मिनी इस फर्स टाइम इसकी ट्विस्ट एंडिंग के लिए अंतक इस इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना किसी तरीक है एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में ग्रेजुशन की स्पीश देता हो देख सकते है वो इस यहर के वैले डिक्टोरियम बने इसके लिए उसे सब लोगों ने वोट किया था तो गयती है कि मेरे लाइफ में बहुत सारे प्रॉलम्स आए पर इन सब चीजों से मैंने एक बात सीखी कि जो चीज आप पाना चाहते हो उसके पीछे आपको जाना चाहिए अब इ अपाने के एक फ्रेंड थी जिसका नाम था जिलेनां जिलेना पोने पते से सिर्फ एसों के लिए शादी कि थीए इसके बाद हम उनका एक नेबर देखते हैं जिसका नाम था मायक टिवी शो था जहाँ पर कबल आते थे और शादी से पहले उन्हें कफरंड कए चाहता था मिनी का जब बड़े केक आता है तो उसके अंदर से मिनी निकली और वो नियूर थी अपनी मदर को इंबरस करने के लिए उसने ये सब किया हुआ था मिनी फिर अपने बारे में बताते हो गयती है कि मेरी मदर एक एक अक्टरिस बनना चाहती थी इसके बाद एक प्रोडूसर की वज़े से वो प्रेगनन्ट हो गे उसे बहुत सारे पैसे मिलने वाली थे उसी वज़े से उसने मुझे बर दिया इन साब बातों की वज़े से मिनी अपनी मदर को हेट करती है वो एक अलकुलिक है और मिनी पर कभी भी ध्यान नहीं रखती है मिनी ने आज जो भी क्या था इसके लोडायन से सौरी कहती है डायन ने कहा कि आज मुझे पार्टी के लिए बाहर जाना है मेरी दारू थोड़े टाइम में घर पर आ जाएगी इसकी डिलेवरी तुम ले लेना मिनी फिरम से कहती है कि डायन ने एक बहुत ही अमीर आदमी से शादी किये जो मेरे स्टेफ फादर है इसका नाम है मार्टिन मिनी कहती है कि मेरे मदर और मार्टिन की भी इसमें उतने अच्छे रिलेशन्शिप नहीं है वो कभी भी उन्हें एक साथ नहीं देखती है मिनी कह में अलग-अलग चीज़े एक्स्प्लोर करना बहुत ही अच्छा लगता है जो भी नया हो यह उसे करना ही होता है आज राद वो डिस्कोर करना चाती थी कि एसकोर्ट सर्विस में काम करना कैसा होगा तो यहीं करने के लिए चली के एक दिन फिर उसे एक अपॉइन्मेंट दी जा दिया वो जब होटेल पर बहुची तो दूर से ओ देखती है कि उसका क्लाइन मार्टीन है इस बाद से ओ शौक हो गई थी वो वाश्रूमें चली के और उसने वर्णर किया कि इस सीचोशन का फाइदा उठा सकती है वो मार्टीन से बात करने लग गए उसने कहा कि लाइट बन कर दो मैं जरा शाय हूँ लाइट बन करने के बाद पीछे से वो मार्टीन के पास आती है उसकी आखों पर उसने पट्टी बांदी और उसके बाद उसके साथ इंटिमेट होके ये सब करने के बाद मीनी को बहुत ही मज़ा आ रहा था वो मन ही मन में सोचती है एक दिन मार्टीन को सप्राइज करेगी पर तब ही पीछे से मार्टीन आ जाता है मार्टीन ने कहा कि तुम तुमारी चावी पीछे ही छोड़कर आ गई थी मिनी ने जब उसे अपना चेहरा दिखाया तो बहुत ही ज़ादा शौक हो गया था वो कुछ भी बोल नहीं पाया और पर आने के बाद भी वो कुछ भी नहीं बोलता इसके बाद वो मिनी के आसपास भटगने लग किया था उसे उसके होमवर के बारे में पुछता अलग-अलग चीज़ों को लेकर उसे बात करता नेकसिन में हम स्कूल में देखते हैं कि मिनी की फ्रेंड को एक लड़का बहुत ही ज़ादा तंग करता था मिनी के फ्रेंड से आस भी भी 수 ही गलत बात कर रहा था मिनी उसके पास चले जाती है कहती है अगर तुमें इनी सब चीजों में इंट्रेस्ट है तो अभी क्या भी तुमारी पैंड निकालो वो सबके सामने उसकी पैन निकालने लगे और वो बहुत ही ज़ादा डर जाता है सबके सामने दुम दबा कर भागा एक राध जब डायन सोई हुई थी तो मिनी के बेड्रूम में मार्टिन आया मार्टिन ने मिनी से खा उस राध जो भी हुआ था इसके बारे में मैंने बहुत सोचा अगर तुम्हारे फादर जिन्दा होते तो तुम्हारे वो खैल रखते मिनी बूछती है क्या तुम मेरा खैल रखना चाहते हो इस पर मार्टिन असता है और इसके बाद दोनों इंटिमेट हो गए इनका एक बहुत ही जादा स्ट्रॉंग अफिर स्टार्ट हो गया था मिनी कहती है मेरी मजर से बदला लेने के लिए एक बहुत ही अच्छा वे था एक राध डायन ने मिनी के बेडरूम से आवाज सुन ली मार्टिन ब्लैंकेट में छूप गया डायन मिनी से कहती है कि मुझे मार्टिन कहीं भी मिल नहीं रहा उसने ब्लैंकेट को नोटिस किया था तो डायन कहती है तुम्हारे फ्रेंड को तुम पीछे के दर्वाजे से बाहर निकाल देना मार्टिन को बात अच्छी नहीं लगेगी मैं जारी को कुछ भी पता ही नहीं था मार्टिन और मिनी इस बात पर बहुत अस्त है आजकल इतना सारा टाइम एक दूसरे की साथ स्पेंड करते थे तो एक दूसरे से वो प्यार करने लग गए अब 4-5 मन खुजर जाते है मार्टिन ने मिनी से बात कि कहा कि अब मैं डायन के साथ नहीं रह सकता मुझे उसे देख कर भी खीना आती है हम दोनों को हमेशा एक साथ डर डर कर रहना बढ़ता है मिनी कहती कि मैं भी तुमारे साथ बिना रिस्टिक्षन के रहना चाहती हूँ हमें मेरी मर्दर को हमारे रास्ते से हटा देना चाहिए मार्टिन पुछता है कि क्या तुम उसके मर्डर के बारे में बात कर रहे हो मिनी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हम स्लोली स्लोली उसकी दिमाग यहारत खराब करेंगे उसे एक इंस्टिडूशन में भेज देंगे जिससे कुछ भी प्रॉलम नहीं होगा दिवोस में तुम्हें 50% प्रॉपर्टी उसे देनी पड़ती है यह भी तुमारी बच जाएगी है अब इसके बाद अपने प्लान को लेकर यह आगे बढ़ते है मिनी ने अपने स्कूल के फार्मसी से कुछ मेडिसिन चुरा लिया यह नीन वेगरा आने के मेडिसिन्स थे डायन के लिए मिनी ही हमेशा ड्रिंक बनाती थी तो स्लोली स्लोली उसे गुलिया वो देने लग गे डायन को भी इस बात का कभी भी शक नहीं गया एक दो दिनों में डायन का गुसा बढ़ने लग गया उसे मसाज लेने के लिए अर्जन जाना था पर मिरीन उसकी कीज चुपा दी थी मिरीन और मार्टिन दोनों मिलकर डायन को पागल ठहराने की कोशिश कर दे डायन इस बात से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी मार्टिन की कार लेकर चली के एक बहुत इंपोर्टन क्लाइन के साथ मिटिंग थी जो कर नहीं पाया अब जिस अपोंट्मेंट पर डायन जा रही थी मिनी कॉल करकर उस अपोंट्मेंट को कैंसल कर देती है डायन जब वहाँ पर पहुची तो उसकी फ्रेंड मसाज ले रही थी मस्यूश के साथ वो इंटिमेट भी हो रही थी इस बात से डायन बहुत ज़्यादा गुश्सा हो जाती है उसने कहा कि आज मेरे अपोंट्मेंट थी तुमें ऐसा कर कैसे सकते हो जेलेना डायन को समझाने की कुशिश करती है पर डायन ने जेलेना को इतनी जोर से पंच किया कि उसके हाथ में फ्रेक्चर आ गया था अब इसके बाद और भी उसे तंग करने के लिए मीनी घर पर कुछ भी ओर्डर करने लग गए एक दिन उसने डायन के नाम से बहुत सारे जू एनिमल्स घर पर बुला लिया डिलेवरी के लिए जब वो आदमी आता है तो डायन ने कहा कि मैंने सब ओर्डर नहीं किया था तो अदमी ने कहा कि कल चाम तुम नहीं तो कॉल किया था यहाँ पर आज तुम पार्टी करने वाली थी डायन हर राट ड्रंक होती है तो मीनी और मार्टिन को यह साबित करना कि ड्रंक होकर उसने ओर्डर की थी कुछ भी बड़ी बात नहीं थी इस बात को लेकर मार्टिन नाटक करता है कि डायन पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा है अब इसके बाद ऐसे बहुत सारे डिलिवरीज आने लग गई थी डायन इन सब बातों से बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई और भी ज़्यादा और ड्रंग रहने लग गई थी मिनी ने अब और एक प्लान बनाया एक दिन डायन और उसके सब फ्रेंड्स मिलकर पार्टी कर रहे थे जाने से पहले डायन के ड्रिंग में उसने और कुछ मिला दिया था जिसे डायन बहुत ही ज़्यादा बाते करें वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो गई थी पार्टी में जो भी लोग थे वो डायन के बारे में बात कर रहे थे कि आज कल वो बहुत ही अजीव सा बरताव करती है जब वो पार्टी में लोगों से बात करती है तो उससे इग्नोर करने लग गया तो डायन इस बात से बहुत ही ज़ादा गुश्चा होगे यहाँ पर वो बहुत ही बड़ा तमाशा खड़ा कर देती है मार्टिन और मिनी फिर उसे घर पर लेकर गया एक दिन डायन की फ्रेंड जलेना ने उसे मिलने के लिए बुलाया जलेना कहती है कि मैं तुम्हारे एक बहुत अच्छी फ्रेंड हो उस दिन तुमने जो भी देखा कि मेरे हस्बन को पता नहीं चलना चाहिए डायन कहती कि मेरे बारे में भी गलत चीज़े बता न तुम लोगों को बन करतो इस मीटिंग के बाद डायन जब बहार नेगली तुम इनी आसपासी थी मिनी कुछ लड़कों को हायर करती है और उन लड़कों ने डायन को धमकी देना स्टार्ट करती है फोन पर उसे गहते हैं कि मुझे तुमारे एड्रेस की बारे में पता है अगर तुम घर पर गई तुमें एक डेंजर है इस बात से डायन बहुत ही ज़दा डर गए जिस तरीके से वो फोन पर बात कर रही थे इसे मॉल के सिकुरिटी ओफिसर को लगता है कि ये लड़की पागल है उसे जा कर रिस्टिक करने की कुशिश कर दे तो डायन का फिर से एक ब्रेकडाउन हुआ इसके बाद आज रात मीनी और मार्टिन ये दोनों डिनर के लिए जा रहे थे उन्होंने डायन से पूछा पर डायन इसके लिए मना कर दिया ये दोनों फिर ब्लैक सुट पहन लेते हैं डायन को फिर से उन लड़कों से धमके का कॉल आया तब मार्टिन और मीनी एक चाकू लेकर उसका पीछा करने लग गया डायन बहुत ही ज़दा डर जाती है भाग कर उसने अपने आपको एक कमरे में बन कर लिया इसके बाद मीनी और मार्टिन डिनर के लिए चले गए थे जब वो वापस आया तो डायन ने बहुत सरी sleeping pills ले ली थे उन्हें पहले लगता है कि शायव तो मर गई है पर अब तक वो जिन्दा थे मार्टिन अब ambulance को कॉल करने वाला था और मीनी कहती है हमें यह नहीं करना चाहिए मार्टिन ने कहा कि हमने तो decide किया था कि हम इसका murder नहीं करेंगे मीनी ने कहा कि अगर हमने इसे बचाने की कोशिश किये पर फिर भी कभी ना कभी suicide करने ही वाली है मार्टिन भी फिर इस बात के लिए मान जाता है आधी रात बीथ के पर फिर भी मार्टिन के साथ मिलकर उसे गाड़ी में डाल देती है गाड़ी को ऑन रख कर सैलनसर को बन कर दिया जिससे ग्यास की वज़े से डायन की डेथ हो जाए ये सब करते हैं मिनी को थोड़ा भी बुरा नहीं लगता ये बात मार्टिन को बहुत ही अजीब लगी थी डायन की डेथ हो जाने के बाद ये पुलिस को कॉल करते है मिनी बहुत ही जादा रो रही थी एक डिटेक्टू आकर फिर उनसे बात करता है इसका नाम था ड्वाइट ड्वाइट ने कहा कि मुझे एक बार कन्फर्म करना पड़ेगा कि क्या इस सचुश में सुसाइट थी क्या कुछ अलग था इस बात पर मिनी उस पर बहुत ही ज़्जादा जुसा हो जाती है कहती है अभी अभी मेरी मदर की डेथ हुई है और तुम ये सब बात हैं हमसे कर रहे हो जेलेना आकर मार्टिन से बात करती है और कहती है अगर तुम्हें कभी भी सहारे की ज़रुवत पड़े तो मैं हमेशा तुम्हारे पास हो, मैं दस मिनिट में तुम्हारे घर पर आ जाओंगी, मार्टिन और मिनी को जल से जल इन सब से दूर जाना था, तो वैकेशन पर एक ज साथ काम करती थी, यानि कि वो लड़की भी एक escort है, इस सब बातों से मार्टिन डर जाता है, कहता है कि हमें यहाँ से चले जाना चाहिए, मां किसी ना किसी को तो बता देगा, मिनी ने कहा कि वो किसी को कुछ भी बताएगा नहीं, अगर उसने बताया, तो उसका भी राज ह से पहले उसने कुछ पील्स ली थी, कोई भी suicide करने वाला आद में दो बार attempt नहीं करता, उसने phone record भी चेक किये थे, वो कहता है कि 8 बज़े किसी ने 911 को call किया था, ये call मार्टिन ने लगाने की कोशिश की थी और बाद में cut कर दिया था, इस वाज़े से डिरेक्टू को और से बात करनी थी, आज रात उसे अपने एक important appointment cancel करकर डिरेक्टू से बात करनी पड़ी, उस रात की बारे में उसने बहुत ही detail से question पूछे, कि किस time पर हो कहा कहा थे, उन्हें घर आने के लिए कितना time लगा, movie में हो कितना time थे, पर इन सब के answer उन्होंने already ready करकर रखे थे, मा मार्टिन ने उसका पीछा क्या, तो किसी और आदमी के साथ वो dance कर रही थे, सुबा वो बहुत ही late घर पर आई, तो मार्टिन कहता है, तुम रात बर कहा थे, मिनी कहती कि एकी time पर तुम मेरे father और boyfriend बनने की कोशिश मत करो, मार्टिन कहता है कि हम दोनों relationship में है, तुम कहा क्या कर रही हो, इसे लेकर में worry करता हो, relationship में यह सब चीज एकदम normal है, क्या कभी भी तुम पहले relationship में थी नहीं, मिनी कहती कि मेरी first relationship है, इसी वज़े से इस movie का नाम मिनी's first time है, मार्टिन जब office पर आया, तो मिनी और वो kiss कर रहा था, इसके एक photo उसे मिल जाती है, इसका address उ office से उसे envelope मिला था, वो पहले माइक पर शक कर रहा था, तो इस बात पर वो बहुत ज़्यादा गुसा हो जाता है, जब मार्टिन office में वापस आता है, तो उसके बॉस ने उसे बुला हुआ था, वो गहते है कि हमारा एक बहुत important client तुमारी वज़े से चला गया, और उन्हों तो अपना job खोया, इसके बाद तुम सब कुछ खो सकते हो, अगली दिन मीनी जाकर माइक से बात करती है, उसने कहा कि मार्टिन को एक envelope मिला था, जिसमें मैं और मार्टिन हम दोनों बहुत ही करीब थे, कैसके बारे में तुम्हें कुछ पता है, माइक कहता है कि मुझे इसक पर आना चाहते हो, तो मैं कुछ ना कुछ तो करी सकता हो, मीनी इसके लिए बहुत ही excited थे, अगली दिन जब वो स्कूल में आये, तो उसकी प्रिंसिपल उसे बुलाती है, प्रिंसिपल के पास डिटेक्टियू था, उन्होंने उसे एक वीडियो recording दीका है, जिससे साफ सामसी से कुछ मेडिसिन चुरा रही थे, ये गंफरन करने के बाद मीनी रोने लगती है, कहती है मेरे पास कुछ भी option नहीं था, मेरी मदर ने मुझे लाने के लिए कहते, वो मुझे blackmail करती थी वरना वो मुझे कैनडा में भेज देती है, उसकी बात पर प्रिंसिपल तो ब अब तुम्हारे पास एक choice है, अगर तुम कहते हो कि सारा plan मीनी का था, तो तुम्हें हम छोड़ देंगे, ये opposite बात उसने मीनी से भी कही, वो मीनी से कहता है कि अगर तुम मार्टिन को frame करने के लिए radio, तो हम लोग तुम्हें छोड़ देंगे, मीनी इसके लिए साफ साफ म जाता है, वो माइक पर भी गुसा हो गया था, तभी घर पर मार्टिन और मीनी की और एक फोटो उसे आ जाती है, वो अब अपना गुसा कंट्रोल नहीं कर पाता, डारेक्ली माइक के घर पर पोच गया, उसे हो मारने लग जाता है, पैरलल में मीनी ने पुलिस को कॉल कर दि अगर तुम जाओ तो माइक को हमारे रास्ते से हम हटा सकते है, मैंनी कहती है कि तुम बहुत ही जादा बुद्धू हो, वो सब फोटो मैंने ही तुमें भेजी थी, जो भी सब को चुछ हुआ, ये पहले से मेरा ही प्लान था, मार्टिन बैजारा हमेशा के लिए जेल में फ सब्सक्राइब बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्स के साथ, आज के हमारे मूवी मीनी फ़र्स टाइम, इसकी ट्विस्ट एंडिंग के लिए अंतक इस वीडियो को जरू देखेगा, अगर आपको वीडियो चल लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजे, बिना किसी तरीक है, एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते है, मूवी स्टार्ट होती है, और हम हमारी मेन क्यारेक्टर मिनी को अपने ग्रैजुइशन की स्पीच देता हो, देख सकते है, वो इस यहर के वैले डिक्टोरियम बने, इसके लिए उसे सब लोगों ने वोट किया था, पर इन सब चीजों से मैंने एक बात सीखी, कि जो चीज आप पाना चाते हो, उसके पीछे आपको जाना चाहिए, अब इसके बाद फ्लैश बैक में हमारी मूवी स्टार्ट होती है, आज मिनी का बड़े था, तो उसकी मतलर डायना ने उसके लिए बहुत इबड़ी बड़े पार्टी पर उसने एक स्ट्रीपर को भी इन्वाइट किया था, यहाँ पर हम हमारे अलग-अलग क्यारक्टर से मिलते हैं, डायने के एक फ्रेंड थी जिसका नाम था जीलेना, जीलेना ने अपने पती से सिर्फ एसों के लिए शादी की थे, इसके बाद हम उनका एक नेबर देखते हैं, जिसका नाम था माइक, माइक का एक टीवी शो था, जहाँ पर कपल आते थे, और शादी से पहले उन्हें कंफर्ण किया चाता था, मिनी का जब बड़े केक आता है, तो उसके अंदर से मिनी निकलिये, और वो नियूर थी, अपनी मदर को इंबरस कर करती है, वो एक अलकुलिक है, और मिनी पर कभी भी ध्यान नहीं रखती है, मिनी ने आज जो भी क्या था, इसके लो डायन से सौरी कहती है, डायन ने का कि आज मुझे पार्टी के लिए बाहर जाना है, मेरी दारू थोड़े टाइम में घर पर आ जाएगी, इसकी डिलेवर करना बहुत ही अच्छा लगता है, जो भी नया हो, यह उसे करना ही होता है, आज राद वो डिसकोर करना चाहती थी, कि एसकोर्ट सर्विस में काम करना कैसा होगा, तो यही करने के लिए चली के, एक दिन फिर उसे एक अपोइन्मेंट दी जाती है, वो जब होटेल पर आती है, उसकी आखों पर उसने पट्टी बान दी, और उसके बाद उसके साथ इंटिमेट होके, यह सब करने के बाद मिनी को बहुत ही मज़ा आ रहा था, वो मन ही मन में सोचती है, एक दिन मार्टिन को सप्राइस करेगी, पर तब यह पीछे से मार्टिन आ जाता है, के बारे में पुछता, अलग-अलग चीज़ों को लेकर उससे बात करता, नेकसिन में हम स्कूल में देखते हैं कि मिनी की फ्रेंड को एक लड़का बहुत ही जाता तंग करता था, मिनी के फ्रेंड से आज भी बहुत ही गलत बात कर रहा था, मिनी उसके पास चली जाती है, क इसके बारे में मैंने बहुत सोचा, अगर तुम्हारे फादर जिंदा होते हैं, तो तुम्हारे वो खयाल रखते हैं, मिनी बुचती है, क्या तुम मेरा खयाल रखना चाहते हो, इस पर मार्टिन असता है, उसके बाद इस दोनों इंटिमेट हो गए, इनका एक बहुत ही ज निकाल देना, मार्टिन कोई बात अच्छी नहीं लगेगी, मैजरी को कुछ भी पता ही नहीं था, मार्टिन और मीनी इस बात पर बहुत अस्ते हैं, आजकल इतना सारा टाइम एक दूसरे की साथ स्पेंट करते थे, तो एक दूसरे से वो प्यार करने लग गए, अब चार मर्डर को हमारे रास्ते से हटा देना चाहिए, मार्टिन बुचता है कि क्या तुम उसके मर्डर के बारे में बात कर रहे हो, मिनी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं, हम स्लोली स्लोली उसकी दिमाग यहारत खराब करेंगे, उसे एक इंस्टिटूशन में भेज देंगे, जिससे क कुछ भी प्रॉलम नहीं होगा, दिवस में तुम्हें 50% प्रॉपर्टी उसे देनी पड़ती है, यह भी तुम्हारी बच जाएगी है, अब इसके बाद अपने प्लान को लेकर यह आगे बढ़ता है, मिनी ने अपने स्कूल के फार्मसी से कुछ मेडिसिन चुरा लिया, य मिनी नो उसकी कीज चुपा दी थी, मिनी और मार्टिन दोनों मिलकर डायन को पागल ठहराने की कोशिश कर दया, डायन इस बात से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी, वो मार्टिन की कार लेकर चली गे, मार्टिन की एक बहुत इंपोर्टन क्लाइन के साथ मिटिं पर डायन ने जिलेना को इतनी जोर से पंच किया, कि उसके हाथ में फ्रैक्चर आ गया था, अब इसके बाद और भी उसे तंग करने के लिए, मिनी घर पर कुछ भी ओर्डर करने लग गए, एक दिन उसने डायन के नाम से बहुत सरे जू एनिमल्स घर पर बुला लिया, डि बात को लेकर मार्टिन नाटक करता है कि डायन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है, अब इसके बाद ऐसे बहुत सारे डिलिवरीज आने लग गई थी, डायन इन सब बातों से बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई, और भी ज़्यादा ड्रंग रहने लग गई थी, मिनी ने उससे इग्नोर करने लग गया, तो डायन इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गया, यहाँ पर बहुत ही बड़ा तमाशा खड़ा कर देती है, मार्टिन और मिनी फिर उसे घर पर लेकर गया, एक दिन डायन की फ्रेंड जेलेना ने उसे मिलने के लिए बुला, जे जो सेगत हैं, मुझे तुम्हारे एड्रेस की बारे में पता है, अगर तुम घर पर गई, तुम्हें एक डेंजर है, इस बात से डायन बहुत ही ज़्यादा डर गई, जिस तरीके से वो फोन पर बात कर रही थी, इसे मॉल के सिकूरिटी ऑफिसर को लगता है, यह लड़की का कॉल आया, तब ही मार्टिन और मिन एक चाकू लेकर उसका पीछा करने लग गया, डायन बहुत ज़्यादा डर जाती है, भाग कर उसने अपने आपको एक कमरे में बन कर लिया, इसके बाद मिनी और मार्टिन डिनर के लिए चले गए थे, जब वो वापस आया, तो डायन ने बहुत सरी sleeping pills ले ली थे, उन्हें पहले लगता है कि शायव तो मर गई है, पर अब तक वो जिन्दा थे, मार्टिन अब ambulance को कॉल करने वाला था, और मिनी गहती है, हमें यह नहीं करना चाहिए, मार्टिन ने कहा कि हमने तो decide किया था, कि हम इसका murder नहीं करेंगे, मिनी न लगा और मार्टिन के साथ मिलकर उसे गाड़ी में और डाल देती है, गाड़ी को on रख कर silencer को बन कर दिया, जिससे gas की वज़े से डायन की death हो जाए, यह सब करते हैं मिनी को थोड़ा भी बुरा नहीं लगता, यह बात मार्टिन को बहुत ही अजीब लगी थी, डायन की death ह हो जाने के बाद पुलिस को कॉल करते है, मिनी बहुत ही जादा रो रही थी, एक डिटेक्टू आकर फिर उनसे बात करता है, इसका नाम था ड्वाइट, ड्वाइट ने कहा कि मुझे एक बार कन्फर्म करना पड़ेगा कि क्या इस सचुन्स में suicide थी, क्या कुछ अलग था, इस बात पर मिनी उस पर बहुत ही जादा गुस्ता हो जाती है, कहती है, अभी अभी मेरी मदर की death हुई है, और तुम ये सब बात हैं हमसे कर रहे हो, ड्वाइट फिर मार्टिन से अकले में बात करता है, मार्टिन और मिनी किस किस टाइम पर कहा कहा थे, इस सब की details उसने ल के बाद, डायन की फिरिंड सी, ये मार्टिन बन लाइन मारने लग गे, जले ना आकर मार्टिन से बात करती है, और कहती है, अगर तुम्हें कभी भी सहारे की जरुवत पड़े, तो मैं हमेशा तुमारे पास हो, मैं 10 मिनिट में तुमारे घर पर आ जाओंगी, मार्टिन औ लड़की माइक के साथ काम करती थी, यानि कि लड़की भी एक एक सकौर्ट है, इस सब बातों से मार्टिन डर जाता है, कहता है कि हमें यहां से चले जाना चाहिए, माइक किसी ना किसी को तो बता देगा, मिनि ने कहा कि वो किसी को कुछ भी बताएगा नहीं, अगर उसने बताया तो उसका भी राज हम खोल देंगे क्यों एसकोर्ड को लेकर होटेल में था इस डर की वज़े से मार्टिन और मिनी की रिलेशनशिप जरा खराब होने लगे थी एक दिन मिनी से मिलने के लिए डिरेक्ट्ट हुआ आया वो मिनी से कहता है कि तुम्हारे मदर के रिपोर मार्टिन से बात करनी थी आज राद उसे अपने एक इंपोर्डन अपोइन्मेंट कैंसल करकर डिरेक्ट्ट्ट उसे बात करनी पड़ी उस रात की बारे में उसने बहुत की डिटेल से क्वेशन पूचे कि किस टाइम पर हो कहा कहा थै उन्हें घर आने के लिए कितना टाइ मार्टिन ने उसका पीछा गया किसी और आद्मी के साथ टांस कर रही थी सुभा वो बहुत लेड घर पर आई तो मार्टिन कहता है तुम रात बर कहा थी मिनी कहती कि एकी टाइम पर तुम मेरे फादर और बॉइफ्रेंड बनने की कोशिश मत करो मार्टिन कहता है कि हम दोन जाती है इसका एड्रेस उसने ट्रेस किया तो से पता चलता है कि माइक के ऑफिस से उसे इंवलोप मिला था वो पहले माइक पर शक कर रहा था तो इस बात पर वो बहुत जादा गुसा हो जाता है जब मार्टीन ऑफिस में वापस आता है तो उसके बॉस ने उसे बुला हुआ था, वो गहते हैं कि हमारा एक बहुत important client तुम्हारी वज़े से चला गया और उन्होंने उसे fire कर दिया, इस company को खड़ा करने के पीछे Martin का बहुत बड़ा हाथ था, तो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो गया था, इस सब के बारे में रात में Minnie से बात करता है, अब वो गुस्से जाकर माइक से बात करती है, उसने कहा कि मार्टिन को एक envelope मिला था, जिसमें मैं और मार्टिन हम दोनों बहुत ही करीब थे, कैसके बारे में तुम्हें कुछ पता है, माइक कहता है कि मुझे इसके बारे में कैसे idea होगा, वैसे तुम दोनों के वीच में जो भी है acceptable है, इसके एक दिन जब वो स्कूल में आये, तो उसकी प्रिंसिबल उसे बुलाती है, प्रिंसिबल के पास डिटेक्ट्यू था, उन्होंने उसे एक वीडियो रेकॉर्डिन दीका है, जिससे साफ साफ पता चलता है, मीनी स्कूल के फार्मसी से कुछ मेडिसिन चुरा रही थी है, ये बार डिटेक्ट्यू ने दोनों को डिरेक्ली पुली स्टेशन में बुलाया, पहलो मार्टिन से बात करता है, उसने कहा कि डायन की डेट ये गाड़ी में हुई थी, पर जितना पेट्रोल लगना चाहिए था, उतना लगा नहीं था, इसका मतलब है, तुमने हम से जुटका मार्टिन ने भी इसे मना कर दिया था, राद में मिनी और मार्टिन फिर माइक का शो देखने लग गया, इस पर आज मिनी भी आई हुई थे, शो पर एक कपल आया हुआ था, जिसके आदमी के साथ मिनी डेट पर गई थे, इस बात से उन कपल में जगड़ा हो जाता है, मिनी माइक के घर पर पहुच गया, उसे हो मारने लग जाता है, पैरलल में मिनी ने पुलीस को कॉल कर दिया, मार्टिन माइक को मारने वाला था, तब पुलीस वहाँ पर पहुच जाते है, और उसे अरेस्ट कर लेते है, पुलीस को लगा कि डायन का मर्डर मार्टिन नहीं किया ह तो उसे एक बड़ी जेल हो जाती है जेल में मिनी उसे मिलने के लिए आई मार्टिन कहता है यो फोटोग्राफ अभी माइक के पास है अगर तुम जाओ तो माइक को हमारे रास्ते से हम हटा सकते है मिनी कहती है कि तुम बहुत ही जादा बुद्धू हो वो सब फोटो मैंने ही तुमें भेजी थी जो भी सब कोच हुआ यह पहले से मेरा ही प्लान था मार्टिन बैजारा हमेशा के लिए जेल में फच जाता है मैंनी लास्त वे हम से खेती है यह भी एक बहुत अच्छा एक्स्पिरियंस था उसे अलग-अलग चीज़े ट्राइ करने में मज़ा आता था तो यह भी ट्राइ करने में उसे बहुत ही मज़ा आया इसे एक ट्विस्ट एंडिंग के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पिरेशन चलगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिविशन आइकोन दोने मत भुलियेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निर्मों के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखें